Hello guys, जैसे आप सभी को पता है कि हमारे चैनल के ऊपर सबसे पहले law vacancy रिक्रूटमेंट का जो भी फॉर्म आते हैं उनका वैकेंसी अपडेट आपको दिया जाता है वीडियो के थ्रू। तो अगर आप भी लॉ कैंडिडेट्स हैं, अगर आप भी लॉ के लिए जॉब सर्च करते रहते हैं तो हमारे चैनल के ऊपर आपको सबसे पहले वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो ज़रूर चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ में इस वीडियो को SHARE करें। तो चलिए आज हम इस वीडियो में Central Electronics Limited के द्वारा वैकेंसी निकल कर आए हुए हैं, जो लॉ कैंडिडेट साथ में एमबीए डिग्री हो, मास कम्युनिकेशन है, बीटेक हो, ये सब सारे कैंडिडेट्स के लिए आज इस वीडियो में जो वैकेंसी निकल कर आया हुआ है उसके बारे में आज इस वीडियो में डिटेल्स में देखेंगे। तो गाइज़, वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल से जुड़ने के लिए STUDY WITH ME को जरूर SUBSCRIBE कीजिए और इस वीडियो को एक SHARE भी करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, Central Electronics Limited के द्वारा यहाँ पर वैकेंसी निकल कर आया हुआ है। फर्स्ट पोस्ट है यहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर डिप्यूटी इंजीनियर के लिए, और यहाँ पर टू पोस्ट है अनरिजर्व्ड ग्रेड ई टू और ई वन के लिए आया हुआ है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आप देख सकते हैं, बीई बीटेक मांगा जा रहा है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर होना चाहिए। और यहाँ पर जो मिनिमम एक्सपीरियंस होगा कैंडिडेट्स के पास होना चाहिए लेवल के ऊपर, वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। सेकेंड पोस्ट है डिप्यूटी इंजीनियर, इसमें एक पोस्ट है ग्रेड ई वन के लिए अनरिजर्व्ड है और यहाँ एम टेक डिग्री मांगा जा रहा है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन में। एंड नेक्स्ट जो पोस्ट है डिप्यूटी इंजीनियर, एक पोस्ट इसमें भी आया हुआ है अनरिजर्व्ड ग्रेड ई वन है और यहाँ भी बीटेक मांगा जा रहा है, BE BTech electronics and telecommunication engineering में। नेक्स्ट जो पोस्ट है वो marketing officer on contract basis पे एक पोस्ट है अनरिजर्व्ड ग्रेड ई वन के लिए है और यहाँ पर एमबीए डिग्री मांगा जा रहा है, कैंडिडेट्स के पास होना चाहिए। साथ में अदर जो एक्सपीरियंस है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और नेक्स्ट जो है deputy engineer on contract basis, यहाँ अनरिजर्व्ड थ्री पोस्ट में है जो ई वन ग्रेड के लिए है और इसमें बीई बीटेक डिग्री मांगा जा रहा है electronics and communication electrical mechanical engineer, और ये जो एक्सपीरियंस भी होना चाहिए वो आप ये स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और सिक्स नंबर में है deputy engineer railway testing on contract basis, एक पोस्ट है इसमें अनरिजर्व्ड ग्रेड ई वन के लिए, इसमें भी बीई बीटेक डिग्री मांगा जा रहा है जो इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियर के लिए आपके पास होना चाहिए डिग्री, और उनके पास जो एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर। नेक्स्ट है सेवन नंबर में डिप्यूटी इंजीनियर, एक पोस्ट इसमें भी निकल कर आया हुआ है ग्रेड ई वन के लिए, इसमें भी बीई बीटेक डिग्री मांगा जा रहा है इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, और साथ में उनके पास जो एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है। एंड एट नंबर में जो है security cum fire officer on contract basis के लिए भी एक पोस्ट है अनरिजर्व्ड ग्रेड ई वन के लिए है। यहाँ पर जो ग्रेजुएट है इंस्टीट्यूट ऑफ फायर इंजीनियर वो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो जिन्होंने डीओ कोर्स कंप्लीट कर रखा है एन एफ एस सी नागपुर से, या फिर जो बीई कंप्लीट कर रखा है फायर में, वो सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं अगर उनके पास एक्सपीरियंस भी जो यहाँ पर मांगा जा रहा है वो है तब।
नाइन जो पोस्ट है नौवा नंबर में assistant security cum fire officer है, जो इसमें तीन पोस्ट है अनरिजर्व्ड और ग्रेड ई जीरो है। और यहाँ पर आपके पास जो ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए वो जे सी ओ नंबर पे होना चाहिए, फिफ्टीन ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो सब सारे डिटेल्स आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर में। डिप्लोमा इन फायर सेफ्टी को प्रेफरेंस दिया जाएगा, ये सब सारी चीज़ आपके पास होना चाहिए एक्सपीरियंस क्वालिफिकेशन, तब अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास मैनेजमेंट ट्रेनी, जो इसमें दो पोस्ट निकल कर आया हुआ है, अनरिजर्व्ड है और इसमें M B A, P G P, P G D M के कैंडिडेट्स जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है असिस्टेंट मैनेजर, यहाँ पर एक पोस्ट है अनरिजर्व्ड ग्रेड ई टू के लिए है और यहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स के पास B B tech electronics electric mechanical engineer के जो है M B A, P G diploma in marketing है, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो अदर एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है वो आप स्क्रीन के ऊपर देखिए। और ट्वेल्व नंबर में कंपनी सेक्रेटरी के लिए एक पोस्ट है E four E three grade के लिए और यहाँ पर जो ग्रेजुएट होंगे कैंडिडेट्स, जो लॉ को जो लॉ कैंडिडेट्स होंगे उनके प्रेफरेंस दिया जाएगा। जिट मीन्स आपके पास एल एल बी अगर डिग्री है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में जो ई फोर ग्रेड के लिए है मिनिमम ट्वेल्व ईयर एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर में आपके पास होना चाहिए। और साथ में जो ई थ्री ग्रेड के लिए है उसमें नाइन ईयर्स का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो है मांगा जा रहा है। ये पोस्ट निकल कर आया हुआ है CEL में। नेक्स्ट जो पोस्ट है सीनियर मैनेजर मैनेजर के लिए है, इसमें भी एक पोस्ट आया हुआ है E four E three grade के लिए। और यहाँ पर जो ग्रेजुएट्स कैंडिडेट है diploma in journalism mass communication, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है वो भी आपके पास होना चाहिए। तो ये टोटल जो मैंने पोस्ट है, टोटल थर्टीन पोस्ट मैंने आपको डिस्क्राइब किया है और उसकी डिटेल्स में जानने के लिए आपको इस पीडीएफ को पढ़ना होगा। जो एक्सपीरियंस मांगा जा रहे हैं, जो और भी क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, वो आप पढ़ने के लिए इस पीडीएफ को पढ़ सकते हैं। साथ में अगर हम ग्रेड पे की बात करें, आपको जो मंथली पेमेंट किए जाएंगे वो ग्रेड लेवल यहाँ पर लिखा हुआ है E zero grade, E one, E two, E three और ई फोर ग्रेड के लिए। इस हिसाब से ही आपको मंथली पेमेंट दिया जाएगा। और यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन भी लिखा हुआ है। इक्कीस सात दो हज़ार इक्कीस जो इसका लास्ट डेट है, आपको जो ये अगर जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स हैं, जो सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल कर पा रहे हैं, वो उनको अपना एप्लीकेशन सेंड करना है सारे डॉक्यूमेंट अटैच करते हुए। और साथ में एप्लीकेशन फ़ी जो आप फाइव यहाँ एप्लीकेशन फ़ी जो आपको पाँच सौ रुपया बैंक ड्राफ्ट करके आपको सेंड करना होगा। और जो favour of Central Electronics Limited के ऊपर होना चाहिए, गाज़ियाबाद में ये होना चाहिए। तो ये आपका फेवर ड्राफ्ट करके बनाना होगा, जो पाँच सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ी लगेंगे। और जो एस टी एस सी है, पी डब्ल्यू डी है, उन्हें कोई भी किसी भी तरह का फ़ी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा। एप्लीकेशन डिटेल्स है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, ये सभी आप चीज़ को पढ़ लेना है। और यहाँ पर जो जनरल इंस्ट्रक्शन है वो भी पढ़ लीजिए। साथ में अगर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाह रहे हैं, किसी भी तरह का इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं, तो आप सभी W W W dot C E L India dot C O dot I N पे विजिट कर सकते हैं, जैसे कि आप स्क्रीन के ऊपर ये वेबसाइट देख रहे हैं। और यहाँ पर आप इस पीडीएफ को डाउनलोड भी कर सकते हैं और अदर क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी पढ़ सकते हैं। यहाँ पर जो एप्लीकेशन फॉर्म होने वाला है आपको ये प्रिंट आउट कर लेना है और इसे फुल सारे अच्छे तरीके से फिलअप करके डिटेल्स डॉक्यूमेंट अटैच करके आपको सेंड करना है इनके एड्रेस के ऊपर। और इनके एड्रेस के ऊपर आपको सेंड करना है। जो लास्ट डेट मैंने आपको बता दिया ट्वेंटी वन जुलाई होने वाला है और जो भी कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में इसी तरीके से और साथ में इसी तरीके से law vacancy update जानने के लिए STUDY WITH ME को SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो को जितना हो सके आप अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर SHARE करें ताकि जिनके पास एलिजिबिलिटी हो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सके। तो वीडियो को SHARE कीजिए, चैनल से जुड़े जुड़ने के लिए STUDY WITH ME को SUBSCRIBE कर लीजिए। And thank you so much for watching this video.